Welcome back to another video और आज की वीडियो बहुत जाद है निप्रोटेंट है क्योंकि अब लोग Facebook से पैसा कमाने लगे हैं Yes, Facebook ने एक professional जो mode है उसको enable करती है वहाँ से आप stars के थुरू या फिर आप real monetization के थुरू पैसा कमा सकते हैं अब बहुत से accounts में ये professional mode का जो option है वो आई नहीं रहा है अब आप उसे कैसे ला सकते हैं इस वीडियो में ये discuss करूँगा Simple सा process है चोटी जी वीडियो होगी वीडियो का इंट तक जो देखना है बिना skip किये करे स्क्राइब Hello everyone मेरा नाम मेरा चैनल का नाम है अब coming world अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है लाइक जरू कर देना चैनल को अभी कर दो सब्सक्राइब अब बात कर लेते कि आप उस professional mode जो option है Facebook का उसे कैसे enable कर सकते हैं उसके लिए लेके चलता है आपको अपने mobile phone की screen पे यहाँ आपको मेरे mobile phone की screen दिख रही होगी हम लोग Facebook के application पे चलेते हैं मैं आपको बता दूँ मेरे पास यह option था मैंने हटा दिया पहले था यान कि अब नहीं है अब आपने भी एक गल्ती कर रखी होगी जिसके वज़े से आपको यह option नहीं मेरे पास professional mode है मेरे पास professional mode है सब लोग बोल रहांगा आप अपनी settings में जाके देख रहा हो अपने profile में यहाँ पे जैसे आप profile पे tap करोगे मैं आपको home screen से लेके आता हूँ ओके यहाँ से back back ओके आपको home profile जो home page पे यहाँ से दिखा देता हूँ तो यहाँ से अगर आप क्या करोगे अपनी profile पे tap करोगे ऐसे करके and see your profile पे अगर अगर 3. पे tap करते तो यहाँ पे गयता है सब से नीचे और ओके पास तो option आ रहा है लेकिन आपके पास यह option है नहीं अब आपको यह मिलेगा कैसे and यहीं पे यह आपने गलती कर रखे होगे आपको चीज को चेक करना है अगर आपका जो account है वो private है यानि कि आपका account personal है या फिर आपने अपने account को lock किया हुआ है तो यह option obviously आपको मिलेगा यह नहीं क्योंकि professional mode का option यान कि public account आप public के लिए कोई काम करोगे तभी तो आपको monetization होंगी आपकी चीज है तभी तो आपको पैसा मिलेगा Facebook से यही चीज है हमने अपनी profile को lock किया हुआ है और उस वे इसे option नहीं मिल रहा है आपको यह क्या कम है आपको setting पर आजाना है और यहां से आपको दिख रहा होगा unlock profile के option मैंने अपनी profile को lock किया हुआ था इसे स्वाइस से मुझे option नहीं मिल रहा है आपने भी lock किया होगा यही गल्दी करोगी आप एक बार चेक कर लो और यहां से मैं इसे unlock कर लेता हूँ तीसर बटन टाप करूँगा ओके unlock profile को option मिल गया है यहां से मैं unlock कर लिया है और आपने देख लिया था मुझे वहाँ पर option नहीं मिल रहा था लेकिन अब जैसे मैं refresh करूँगा मुझे वहाँ पर option मिल जाएगा आपके सामने अगर मैं यहां पर refresh करूँगा अभी आपको privacy center के नीचे turn on professional mode को option नहीं मिल रहा है अब मैं यहां से refresh करता हूँ अपनी profile को unlock करने के बाद यह देखो turn on professional mode को option मिल गया है यही reason है जिसके वैसे आपको नहीं मिल रहा है आपको युबर चेक कर लेना और उसी के साथ साथ अगर तब भी आपको नहीं मिलता है तो आप एक काम करना आप अपने जो facebook की profile को update कर लेना आपको वहां से मिल जाएगा main reason यही था आपको पता चल गया होगा and अब अगर आपको मिल जाता है तो यह option तो मुझे comment box में yes लिख देना ताकि बहुत से लोगों को help हो जाएगी क्योंकि वो mostly commenty पढ़ते है और आपको तब भी नहीं मिलता है तो नो लिख देना ताकि मैं और अच्छे से dedicated video इसमें बना सकूँ सारे possible way इसमें बता सकूँ अनशी के साथ साथ इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है यह वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को like कर दो चैनल को कर दो subscribe क्योंकि मैंने बहुत ही छोड़ी से video रखिया है and Chris मैं knowledge रखता हूं ताकि आप लोग को एकदम छोड़ी से video में सारी चीज समझा दो right thank you so much